भूद भावन महंकाल की नगरी में सामने जो द्रश्य हम देख रहे हैं ये राम घाट का है राम घाट पे जिन्ने कुछ चहल पहल रहती है और बोटिंग अगेरा का अनन्द लोग लेद रहे हैं लोग वोटिंग का अनन्द ले रहे हैं पीछे आश्रम है और यहां यह शिव मंदिर है जिसमेश शिव जी विराजमान है मा की मूर्ति भी है और मा शेर पे विराजमान है बहुत ही मनुरंद्रस्य दोफार देड़ बजे का आपको शिप्रमदी का हम दिखा रहे हैं रामधार रामधार पर स्री राम बगवान आये थे रामधार रामधार यहां पर चिप्रा में डुक्की लगाई गई थे इसलिए इसका नम नाम गाट पड़ा यहां पर कर्मकांड स्राद्धकर्म यहां सभी प्रकार की कर्मकांड किये जाते हैं इस पार जो द्रश्च है यह द्रश्च किसमत वालों को ही देखने को मिलता है यह द्रश्च में आपको आपके घर पे उपलब्द करा रहा हूं दूर दूर से लोग चिप्रा में अपने पुन्य कमाने के लिए डुक्की लगाने के लिए आते हैं और बरसों के पापों से मुक्ति पा जाते हैं आप भी पधार हैं इस घाट पे माननी प्रधान मंत्री जी भी पधार चुके हैं मुख्य मंत्री जी भी पधार चुके हैं और सिहास्त में बड़ी बड़ी हस्तियां राम घाट पे सनान करना अपने परमसोगाग का सूख्यक मानती हैं झाल झाल